जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel online smart career opportunities पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले कुछ महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर बात करने वाले, जो कि vehicle mechanic बीआरओ में जो वैकेंसी निकली है, जिनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं, और उन कैंडिडेट को बहुत बहुत बधाई हो जिनका लिस्ट में नाम आया है, शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं एग्जाम के लिए। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए होने वाला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का एक क्लास फेस्ट होने वाली है। तो अब कई स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि एक और लिस्ट आने आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि उनका इस लिस्ट में नाम नहीं आया किसी कारणवश। तो उनकी जानकारी के लिए बता दूँ, यहाँ पर कोई भी चांस नहीं है कोई लिस्ट आने का, एक और लिस्ट नहीं आने वाले, क्योंकि फ्रेंड्स इस लिस्ट में काफ़ी कैंडिडेट बुलाए गए हैं। यहाँ पर सात हज़ार प्लस कैंडिडेट बुलाए गए हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें काफ़ी कैंडिडेट बुला लिए गए हैं जितने इनको रिक्वायर होती है। अब जिस भी भाई का नहीं आया है वो फॉर्म भरने में गलती कर दिए होंगे या किसी और कारणवश उनका एडमिट कार्ड नहीं जारी हो पाया। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट बातें और बता देता हूँ, क्योंकि कई कैंडिडेट नए हैं जो बीआरओ का एग्ज़ाम पहली बार देने वाले हैं, कि उनको मन में कई डाउट है पेपर ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन, तो उनकी जानकारी के लिए बता दें फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पेपर ऑफलाइन होने वाला है, ओ एम आर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है, आपको पूरे क्वेश्चंस करके आने हैं। आपके अंक भार की बात करें, यानी आपके कितने, आपके पेपर में कितने क्वेश्चंस आने वाले, इसकी बात करें तो यहाँ पर पचास क्वेश्चंस आने वाले, जिसमें से दस जीके प्लस चालीस आपके ट्रेड से रिलेट आने वाले हैं। ओके फ्रेंड्स, ये इनका फॉर्मेट चेंज भी हो जाता है, अगर ऐसा होता है तो अस्सी प्लस बीस ये भी रख सकते हैं। इस बार फॉर्मेट काफ़ी चेंजमेंट होने वाला है, इस बार सभी का एग्ज़ाम पुणे में करवाया जा रहा है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रह सकती है, सेफ स्कोर आपका कितना रह सकता है कि आप एग्ज़ाम में कितने नंबर लेके आए और सेफ आप आराम से पास हो जाएं, उसके ऊपर भी हम चर्चा करने वाले हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आपको आप telegram group में ज्वाइन हो सकते हैं बीआरओ की प्रिपरेशन के लिए। आपको यहाँ पर मेस वेटर की पीडीएफ, पेंटर की पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे anti lock brake system ABS का कार्य है कि, यानी क्या कार्य है ए बी एबीएस का। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर रुकने की गति कम कर देता है ABS, option B brake flat fade को कम करता है, ऑप्शन सी ब्रेकिंग के दौरान पहियों को लॉक करने होने से रोककर दिशात्मक नियंत्रण बनाए रखता है, ऑप्शन डी ब्रेक लगाने के दौरान नोज डाइव को रोकता है और इस तरह पहिए के लॉकिंग को स्थगित करता है। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ब्रेकिंग के दौरान पहियों को लॉक होने से रोककर दिशात्मक नियंत्रण बनाए रखता है A B A B S system. Okay friends, anti lock brake system ABS का कार्य यह है कि anti lock brake system ABS का कार्य यह है कि ब्रेकिंग के दौरान पहियों को लॉक होने से रोककर दिशात्मक नियंत्रण बनाए रखता है। एक एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम एक सुरक्षा एंटी स्किड है। विमान और भूमि वाहनों पर इस्तेमाल किए जाने वाला ब्रेकिंग सिस्टम। एबीएस ब्रेकिंग के दौरान पहियों को लॉक होने से रोकता है, जिससे सड़क की सतह के साथ ट्रे-, ट्रैक्टिव संपर्क बना रहता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे ब्रेक फ्लूइड की बुनियादी विशेषताएं हैं। ऑप्शन ए एक उच्च क्वथनांक, ऑप्शन बी कम चिपचिपापन, ऑप्शन सी रबर और धातु भागों के साथ संगतता, ऑप्शन डी ये सब। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे डी ये सब ऊपर के तीनों ब्रेक फ्लूइड की बुनियादी विशेषताएं हैं। ब्रेक द्रव बहुत उच्च तापमान के अधीन होता है, विशेष रूप से ड्रम ब्रेक और डिस्क ब्रेक कैलिपर के पहिया सिलेंडर में। वाहनों के भीतर वाष्पीकरण से बचने के लिए इसका उच्च क्वथनांक होना चाहिए। रबर और धातु भागों के साथ कम चिपा, चिपचिपापन और संगतता। किसी वाहन का व्हील बेस होता है। ऑप्शन ए आगे और पीछे के पहियों के केंद्रों के बीच की दूरी, ऑप्शन बी सामने के टायरों के केंद्रों के बीच की दूरी, ऑप्शन सी पिछले टायरों के केंद्रों के बीच की दूरी, ऑप्शन डी वाहन की अत्यधिक लंबाई। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन ए वाहन का पहिया आधार आगे और पीछे के पहियों के केंद्रों के बीच की दूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे लेड एसिड बैटरी की ऋणात्मक प्लेटों में होता है। Option A lead peroxide P B O two, next है बी स्पंजी सीसा, नेक्स्ट है सी लेड सल्फेट, अगला है डी सल्फ्यूरिक एसिड। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे स्पंजी सीसा। ओके फ्रेंड्स, बी यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है।
लेड एसिड बैटरी की धनात्मक प्लेटों में होता है। Option A lead peroxide, option B spongy सीसा, ऑप्शन सी यहाँ पर lead sulphate, option D sulphuric acid. अब बात कर रहे हैं यहाँ पर धनात्मक प्लेटों के बीच की बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स धनात्मक प्लेटों के बीच में लेड पेरोक्साइड PbO2 होता है। अगला है फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑटोमोबाइल में संचरण का उद्देश्य है। ऑप्शन ए ऑटोमोबाइल की गति को बदलने के लिए, ऑप्शन बी पहियों पर टॉर्क को बदलने के लिए, ऑप्शन सी ऑटोमोबाइल की शक्ति को बदलने के लिए, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो है बी है, पहियों पर टॉर्क को बदलने के लिए। ऑटोमोबाइल में संचरण का उद्देश्य क्या है? पहियों पर टॉर्क को बदलने के लिए। किसी भी ट्रांसमिशन का कार्य इंजन की शक्ति को ड्राइव शाफ्ट और रियर व्हील्स में स्थान स्थानांतरित करना है। ट्रांसमिशन के अंदर गियर इंजन की गति और टॉर्क टॉर्क के संबंध में वाहन की ड्राइव व्हील गति और टॉर्क को बदलते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात है यहाँ पे, एक इंजन का स्ट्रोक है। ऑप्शन ए सिलेंडर की मात्रा, ऑप्शन बी कनेक्टिंग रॉड की लंबाई, ऑप्शन सी सिलेंडर का आंतरिक व्यास, ऑप्शन डी यहाँ पे टीडीसी और बीडीसी के बीच की दूरी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक इंजन का स्ट्रोक क्या है? टीडीसी और बीडीसी के बीच की दूरी इंजन का स्ट्रोक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे सीट बेल्ट टेंशनर टेंशनर में बने होते हैं। ऑप्शन ए आगे की सीटें, option B shoulder anchor, option C seat belt retractor, option D seat belt बक्सुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सीट बेल्ट टेंशनर में सीट बेल्ट रिट्रैक्टर बने होते हैं। अगला है फ्रेंड्स यहाँ पे इंजन का मूल भाग जिससे इंजन के अन्य पुर्जे जुड़े या असेंबल किए जाते हैं वह है। Option A cylinder head, option B crank crankshaft, option C cylinder block, option D तेल की कढ़ाई। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स यहाँ पे विकल्प सी, यानी इंजन का मूल भाग जिससे इंजन के अन्य भाग जुड़े होते हैं या इकट्ठे होते हैं वह सिलेंडर ब्लॉक होता है। एक इंजन ब्लॉक वह संरचना होती है जिसमें आंतरिक दहन इंजन के सिलेंडर और अन्य भाग होते हैं। प्रारंभिक ऑटोमोटिव इंजन में इंजन ब्लॉक में केवल सिलेंडर ब्लॉक होता था जिसमें एक अन्य एक अलग क्रैंककेस जुड़ा होता था। नेक्स्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे सीएनजी सिलेंडर में प्राकृतिक गैस को के दबाव में संपीड़ित किया जाता है। प्राकृतिक गैस को किस दबाव के साथ संपीड़ित किया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन ए 200 बार, ऑप्शन बी 220 बार, ऑप्शन सी 250 बार, ऑप्शन डी यहाँ पर 300 बार।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर सीएनजी प्राकृतिक गैस 200 बार पर संपीड़ित किया जाता है। बार यहाँ पर दाब की इकाई है, दाब मापन की। आज का हमारा अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑटोमोबाइल में एक अल्टरनेटर का कार्य है। ऑप्शन ए बिजली की आपूर्ति, ऑप्शन बी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन सी यहाँ पर बैटरी को लगातार रिचार्ज करता है, ऑप्शन डी आंशिक रूप से इंजन की शक्ति को विद्युत शक्ति में परिवर्तित करता है। तो इसका राइट आंसर जो है फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी अल्टरनेटर का कार्य क्या है, बैटरी को लगातार रिचार्ज करता रहता है अल्टरनेटर। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे एक विशिष्ट इनलाइन चार सिलेंडर इंजन के क्रैंकशाफ्ट में स्पेस संतुलन बार होता है। ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी सोलह, ऑप्शन डी आठ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो है यहाँ पे डी होने वाला आठ, यानी इनलाइन चार सिलेंडर इंजन के क्रैंकशाफ्ट में चार संतुलित बार होता है। माफ़ी चाहूँगा फ्रेंड्स यहाँ पे चार चार तो ऑप्शन है यहाँ पे, यानी आठ संतुलित बार संतुलन बार होता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, रेडियल टायर की तुलना में बायस प्लाई टायर का एक फ़ायदा है। ऑप्शन ए लंबा जीवन, ऑप्शन बी कम रोलिंग प्रतिरोध, ऑप्शन सी कम गति पर आसान सवारी, ऑप्शन डी यहाँ पर इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो है सी विकल्प होने वाला है। रेडियल टायर की तुलना में बाईस प्लाई टायर का एक फ़ायदा यह है, एक कम गति पर स्मूथ ड्राइविंग प्रदान करता है। अगला फ्रेंड्स यहाँ पे ब्रेक बूस्टर का शक्ति स्रोत है। ऑप्शन ए निकास कई गुना दबाव, ऑप्शन बी बिजली, ऑप्शन सी वायुमंडलीय दबाव और सेवन में वैक्यूम दबाव के बीच दबाव का अंतर कई गुना है, ऑप्शन डी हाइड्रोलिक पंप। तो इसका राइट आंसर है जो फ्रेंड्स यहाँ पे सी है। तो फ्रेंड्स ब्रेक बूस्टर के लिए शक्ति का स्रोत वायुमंडलीय दबाव और इनटेक मैनिफोल्ड में वैक्यूम दबाव के बीच का दबाव अंतर है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे अंतर्ग्रहण वायु द्वारा लिया गया मार्ग है, लिया गया मार्ग है। ऑप्शन ए कार्बोरेटर या throttle body, air cleaner intake manifold intake port cylinder, air cleaner carburettor intake port intake manifold cylinder, option C air cleaner intake manifold carburettor intake port cylinder, option D air cleaner carburettor intake manifold intake port cylinder.
तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसने मार्ग की बात की रूट की, तो air cleaner, carburettor, intake manifold, intake ports, cylinder. तो डी यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स यहाँ पे सोलह क्वेश्चन है, पेट्रोल जो आसानी से फट जाता है कहलाता है। ऑप्शन ए उच्च ऑक्टाइन पेट्रोल, कम octane petrol, C unleaded petrol, option D मिश्रित ईंधन। तो इसका राइट आंसर जो फ्रेंड्स यहाँ पर बी है, कम ऑक्टेन पेट्रोल जो आसानी से फट जाता है। ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होगी विस्फोट से पहले ईंधन उतना ही अधिक संपीड़न का सामना कर सकता है, इसलिए ईंधन की उच्च संपीड़ित संपीड्यता मुख्य रूप से गैसोलीन इंजनों के लिए मायने रखती है। कम ऑक्टेन संख्या वाले गैसोलीन के उपयोग से इंजन के खटखटाने की समस्या हो जाती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, इंजन से बिजली के आवेगों को सुचारू करने के लिए उपकरण को कहा जाता है। Option A clutch, option B अंतर, ऑप्शन सी चक्का, ऑप्शन डी टॉर्क कन्वर्टर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर जो सी चक्का। चक्का एक यांत्रिक उपकरण है जिसे विशेष रूप से घूर्णी ऊर्जा को कुशलतापूर्वक संग्रहित करने के लिए डिजाइन किया गया है। फ्लाई व्हील अपनी जड़ता के क्षण से घूर्णी गति में परिवर्तन का विरोध करते हैं। एक चक्का में संचित ऊर्जा की मात्रा उसकी घूर्णन गति के वर्ग के समानुपाती होती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, एक पेट्रोल इंजन का संपीड़न अनुपात लगभग होता है। ऑप्शन ए चार अनुपात एक, ऑप्शन बी आठ अनुपात एक, ऑप्शन सी पंद्रह अनुपात एक, ऑप्शन डी बीस अनुपात एक। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो है यहाँ पे बी आठ अनुपात एक है। तो फ्रेंड्स आज का हमारा ये अंतिम क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल में जी वी डब्ल्यू किसको संदर्भित करता है? तो इसका ऑप्शन ए सकल वाहन चौड़ाई, ऑप्शन बी सकल वाहन वजन, ऑप्शन सी सकल वाहन पहिया आधार, ऑप्शन डी सकल वाहन पहिया ट्रैक। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें जी वी डब्ल्यू, जी का मतलब ग्रॉस, वी का मतलब व्हीकल, डब्ल्यू का मतलब वेट, यानी सकल वाहन वजन। यहाँ पे जी वी डब्ल्यू को संदर्भित करता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ, जय हिंद।